आज की इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu Play Store ka password kaise pata kare. दोस्तों अगर आपके भी फ़ोन में Play Store का आईडी यहाँ पे लॉगिन है, लेकिन अगर आपको अपना Play Store id ka password पता नहीं है और अगर आप भी अपने Play Store ka password को पता करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूँ कैसे आप अपना Play Store ka password को पता कर सकते हैं, मालूम कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Play Store ka password को पता करना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों Play Store ka password को पता करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन के अंदर Play Store को ओपन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे Play Store ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे सिंपली आपको ऊपर के साइड में जो प्रोफाइल का आइकन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे सबसे पहले आपको एक तीर का निशान देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और जो भी Play Store ka password को आप पता करना चाहते हैं वो वाला Play Store का आईडी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। मेरे फ़ोन के अंदर फिलहाल एक ही ईमेल आईडी सेलेक्ट है तो यहाँ पे एक ही आ रहा है। और दोस्तों मुझे यही Play Store के ईमेल आईडी का password को पता करना है, तो यहाँ पे सिंपली हम क्या करेंगे, गूगल अकाउंट का जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है इस पर हम क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर लेते हैं, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। ऊपर के साइड में आप देख सकते हैं काफ़ी सारा ऑप्शन है। यहाँ पे जो है सिंपली करना क्या है आपको, आपको यहाँ पे जो है सिक्योरिटी का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे आप सिक्योरिटी पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे सिंपली आपको नीचे के साइड में जाना है और दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा password का, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। सिंपली आपको यहाँ पे password वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे आने के बाद थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपको इंतज़ार करना है। जैसे यहाँ पे लोडिंग कंप्लीट हो जाता है उसके बाद कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा और दोस्तों यहाँ पे password डालने के लिए बोला जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमें जो है अपना password पता नहीं है, तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉरगॉट password वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा, फिर से आपको इंतज़ार करना है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कोई लॉक लगा होगा तो यहाँ पे लॉक डालने के लिए बोला जाएगा। आप अपना फिंगरप्रिंट लॉक यहाँ पे डाल दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं नया password डालने का ऑप्शन आ गया। आपका पहला वाला password जो है आप वो भूल जाइए और यहाँ पे एक नया password बना लीजिए। अभी यहाँ पे जो आप password बनाइएगा वही आपका Play Store ka password होगा और पहला वाला password जो है वो ख़त्म हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम एक नया password बना लेते हैं। जैसे आप यहाँ पे एक नया password बना लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे कंफर्म न्यू password पर आपको क्लिक करना है। आपने अभी ऊपर जो password डाला है वही password को आपको यहाँ पे डाल देना है।
चलिए यहाँ पे हम अपना पासवर्ड को डाल देते हैं। अब यहाँ पे जैसे आप पासवर्ड को डाल देते हैं, सिंपली आपको यहाँ पे चेंज पासवर्ड का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा पासवर्ड चेंज हो गया। अभी मैंने जो पासवर्ड बनाया है वो हमारा पासवर्ड सेट हो गया और पहला वाला पासवर्ड जो है वो ख़त्म हो गया। कुछ इस प्रकार से आप भी Play Store ka password पता कर सकते हैं और आप अपना Play Store ka password को चेंज भी कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।